हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि आप LIC की Premier Services को कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन आइए उससे पहले जान लेते हैं कि LIC की Premier Services में आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं। तो सबसे पहला बेनिफिट Premier Services का ये है कि इससे आप ऑनलाइन अपने लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने प्रीमियर सर्विस एक्टिवेट करा ली है तो ऑनलाइन ही आप अपनी पॉलिसी के लोन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर अगर आप अपनी पॉलिसी का मोड चेंज कराना चाहते हैं तो प्रीमियम पेमेंट मोड आप ऑनलाइन ही चेंज करा पाएगी। उसके अलावा यहाँ पर अगर आपने कोई यूलिप प्लान लिया है तो उसमें आप अपने एक फंड से दूसरे फंड में स्विच करना चाहते हैं तो इस सर्विस की मदद से कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर अगर आप अपनी पॉलिसी में एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं या फिर पैन कार्ड को रजिस्टर करना चाहते हैं तो वो सुविधा भी आप LIC Premier Services से ले पाएंगे। तो आइए जान लेते हैं कि इसका रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले एक Website ओपन करनी है जो कि है L I C India dot in. उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि है Customer Portal, तो इसे आपको ओपन करना है। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अगर आपने अभी तक Customer Portal पर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो न्यू यूजर पर क्लिक करके आप इस पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आपकी पॉलिसी से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन एंटर करनी होगी। ये इंफॉर्मेशन एंटर करने के बाद यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो अभी के लिए मैं मान के चलता हूँ कि आपने इस पर रजिस्ट्रेशन कर लिया है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है रजिस्टर्ड यूजर पर। जैसे ही आप रजिस्टर्ड यूजर पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो भी आपकी साइन इन की डिटेल्स हैं वो यहाँ पर एंटर करनी होगी, जैसे कि आपका मोबाइल नंबर, पासवर्ड और डेट ऑफ बर्थ। ये डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको साइन इन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप साइन इन कर लेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सर्विस रिक्वेस्ट का, तो इस पर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है Premier Service Registration. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। इस पे करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपकी पॉलिसी की डिटेल है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर जो भी आपकी LIC पॉलिसी है जिन पर आप Premier Services को एक्टिवेट कर सकते हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इन सभी में अगर आप Premier Services को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो आपको जनरेट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी रजिस्ट्रेशन रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर जनरेट हो चुकी है। तो उसके बाद यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है डाउनलोड एंड प्रिंट फॉर्म पर। तो उसके बाद यहाँ पर आपको इस तरह का एक फॉर्म देखने को मिल जाएगा। आपको इसको प्रिंट कराना है और यहाँ पर आपको अपने साइन कर देने हैं। ये काम आप जैसे ही कर देंगे तो उसके बाद आपको फिर से इसी पेज पे आ जाना है और आपको इस फॉर्म को साइन करा के सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा अपलोड एंड सबमिट डॉक्यूमेंट्स, तो इस पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से अपने डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेना है। ये जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड भी अपलोड करना होगा। तो यहाँ से आपको अपना पैन कार्ड सेलेक्ट करना है और उसके बाद पैन कार्ड भी सेलेक्ट ऑप्शन से आपको अपलोड कर देना है। तो जैसे ही आप पैन कार्ड भी अपलोड कर देंगे तो उसके बाद आपको अपलोड के बटन पे क्लिक करना है। अपलोड करते टाइम आपको ये याद रखना है कि जो इनका मैक्सिमम साइज है वो सौ के बी का होना चाहिए। ये करने के बाद आपको इसे अपलोड पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप इस पर अपलोड कर देंगे तो यहाँ पर आपको इसे कंफर्म करना होगा, तो आपको यहाँ पर येस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर येस पे क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं जो भी आपकी सर्विस रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर सबमिट हो चुकी है। तो उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर Premier Services के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये जो आपकी रजिस्ट्रेशन है वो LIC की तरफ से 3 दिन में कर दी जाती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आपको कोई डाउट है तो वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर आप ऐसे ही वीडियोस चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह की लेटेस्ट वीडियोज मैं आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। धन्यवाद।